वेलकम टूद जीक वेटी बैलोजी चैनल मैं हूं नेट गुरूजी एक और गर्वागरम वीडियो नेट के लिए भाया लैक ओपरोन का हम करेंगे क्विक रिवीजन बहुत जरूरी है एक्जाम में लैक ओपरोन से क्वेश्चन आ रहा है इसलिए एक बार तो पढ़ लिया लेकिन भाया रिवीजन बहुत जरूरी है तभी टिप्स पे आईगी एक दम देखो लैक ओपरोन सिंपली बैक्टिरिया को क्यों चाहिए लैक ओपरोन एक मॉलेकुलर जेनेटिक मसीनरी है जो की लैक्टोज के डाइजेशन में बैक्टिरिया को चाहिए क्या होता है कि बात करें तो लैक ओपरोन की जरूत नहीं है अब भही जब लैक्टोज है नहीं तो उसके डाइजेशन के लिए जो उसका पर्टिक्लर सिस्टम हो वो क्यों एक्टिव होगा जाहिर सी बात है जब सब्स्ट्रेट ही नहीं तो मसीनरी चालो क्यों होगी तो इन दा एपसेंस जब हो और इनद्यूजर इंद्यूजर कौन है है लैक्टोज तो आई जीन जो है ना यह यह हमेशा यह प्रेशर मर ने बनाता रहता और यह प्रेसर भी बनाता रहता तो यह जिस्टम चलता रहता है लेकिन मैंने हमारे जैड, वाल, ठीक है बीटा, गलेक्टोसाइड में wär transcription को रोक देगा, enzymes बनने नहीं देगा, तो जब हमारा lactose है यह नहीं, तो enzyme की synthesis क्यों होगी, तो ZYA code नहीं करेंगे, यह जाके operator region से bind कर देगा, repressor binds to the operator region and prevents RNA polymerase from transcribing the operon, एक तो यह सिनारिय हो गया, अब दूसरा सिनारिय हुए है, माननो कोई growth medium है, उसके अंदर glucose था, तो bacteria preferably glucose ल मतलब glucose चाहिए, टेस्ट के रूप में, मतलब उसको अच्छा लगता है glucose, और easy to digest होता है उसके लिए, लेकिन glucose नहीं है, lactose मिल गया, अब वही हिसाब है न, जैसे हम घरों में हैं, तो अच्छा खाना खाते हैं, अब जंगल में कहीं चले गए, तो भही है, वहाँ जो मिले पर्जेंस पे भी जिन्दा रह सकता है, ठीक है, और उसके लिए इसके पास सिस्टम है, जिसको यह active करेगा, अब मान लो इन दा प्रजेंस ऑफ इंडिवजर, अब lactose आ गया, तो आई जीन तो रिप्रेसर MRN के लिए कोड करेगा, यह बन जाएगा तुम्हारा रिप्रेसर मॉलिक्यूल, लेकिन जो lactose है, वो lactose और alolactose दोनों, इसको क्या करेंगे, inactive repressor, इसको जाके bind कर देंगे, इसको inactive कर देंगे, जब repressor inactive हो जाएगा, तब यह machinery चालू हो जाएगी, जहाँ पे तुम्हारा lack MRN बनेगा, यह transcription सुरू हो जाएगी, बीटा, गलेक्टोसाइडेज, परमियेज, टांस असेटाइलेज, यह तीनों जो एंजाइम है, यह lactose की digestion में help करते हैं, ठीक है, यह तीनों एंजाइम, तो इनका रोल है, बीटा, गलेक्टोसाइडेज, परमियेज, और टांस असेटाइलेज, इन तीनों का individual role भी है, जो यहां थेयोडी में mentioned है, ठीक है, बीटा, गलेक्टोसाइडेज, बीच इस प्राइमेरली रिस्पॉंसिवल फॉर है, यह तो इस मोनोमेरिक यूनिट से, यह हो गया, गलेक्टोस एन ग्लुकोस, ठीक है, यह किस में तूट देंगे, गलेक्टोस एन ग्लुकोस में, यह जीन codes for transacetylase, hence all the three gene products in lacopron are required for metabolism of lactose, तो यह था बहिया, कोई क्रिविजन, की lacopron एक तो बैक्टिरिया को चाहिए क्यों, यह तब चाहिए, जब गलुकोस खतम हो जाए, तो लैक्टोस पे जिंदा रह जाए, इसलिए अगर lacopron नहीं होगा, तो बैक्टिरिया लैक्टोस पे अपरोन होते हैं, ठीक है जी, और भी अलग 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 टाइप के अपरोन होते हैं, जो कि अलग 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 चीजों के लिए होता, जैसे यहां दिया हुआ है, lacopron, tryptophan, arabinoze, histidine, valineopron, ठीक है, यह अलग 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 चीजों को digest करने के लिए, ठीक है, अलग अलग च सबड़ा हुआ हैं, सबस्पर गाख करने के लिए मिए.